दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल एजे क्लासेस पे। तो देखिए, ये जो प्रैक्टिस हम करवाने जा रहे हैं ये 2017 का पेपर है, ठीक है, 12 दिसंबर का पेपर है और हिंदी का सेट हम लोग देखेंगे, हिंदी के कैसे क्वेश्चन आते हैं। ओके, इससे पहले मैं बता दूं, हमारा एक चैनल और है AJ LIVE, जिस पे आपको मैथ और रीजनिंग और मूल विधि से रिलेटेड वीडियो मिलेंगे। और ये इस वाले चैनल पे जिस पे ये वीडियो देख रहे हैं एजे, ये एजे क्लासेस है, जिस पे आपको प्रैक्टिस सेशन मिलेगा, ठीक है, जहाँ पर आपके आप क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कर सकते हैं, और वो फिर चाहे मूल विधि के हों, हिंदी के हों और अदर भी मैथ्स के क्वेश्चन भी, जैसे रीजनिंग क्वेश्चन भी, ठीक है। तो दोनों ही चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपकी स्टडी में बहुत ज़्यादा बूस्ट मिलने वाला है, ठीक है। और कहूँगा कि चैनल पर पहली बार आए तो जो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, जिससे लेटेस्ट वीडियो आपको अपडेट मिलती रहे। चलिए अब हम देखते हैं वीडियो में आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो हिंदी का सेक्शन हम देख रहे हैं, हिंदी में किस तरह के क्वेश्चन आते हैं ये आपको देखना है। UPSI में हिंदी जो है वो लगभग 40 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, 40 क्वेश्चन हिंदी आते हैं और 100 नंबर का होता है, तो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और ये एक ऐसा पोर्शन है जिसमें आप लगभग 35 प्लस क्वेश्चन आराम से कर सकते हैं, और यदि आप पेपर देखेंगे तो आपको ये लगेगा कि सच में हम 35 प्लस क्वेश्चन कर सकते हैं। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन, जैसे संसार में सभी तरह के लोग रहते हैं, कोई उदार तो कोई डैश, कोई धनवान तो कोई डैश, इस तरह से। तो हमें फिलअप करना है, ठीक है। फिलअप करने के लिए क्या होगा, देखो कोई उदार तो कोई अनुदार, अनुदार हो नहीं सकता, कोई उदार तो कोई संकीर्ण, और कोई धनवान तो कोई क्या होता है निर्धन। तो इस वाले पोर्शन से आप भले ना पकड़ पाए, पर इस वाले पोर्शन पकड़ लेंगे कि धन, कोई धनवान होता तो कोई क्या होता निर्धन होता। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, राइट आंसर होगा। इस तरह के ही क्वेश्चन पेपर में आए थे पिछली बार। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, रघुपति राजो रघुपति राघव राजा राम में कौन सा अलंकार। अब देखो यहाँ पर तुम यदि फोकस करोगे तो रा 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 और रा, रा की पुनरावृत्ति हो रही है, तो मतलब बार बार रा शब्द आ रहा है, तो आपको पता है कि ये अनुप्रास अलंकार होता है जिसमें वर्णों की यानी किसी शब्द की बार बार क्या होती है, वर्ण की रिपीटेशन होता है, ठीक है। तो इस तरह से ये हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ब्राह्मी लिपि किस लिपि से निकली। तो आपको पता है ब्राह्मी कहाँ से निकली, देवनागरी। यदि आपने भाषाओं को ढंग से नहीं पढ़ा है कि कितने प्रकार की भाषा होती, पश्चिमी बोली, पूर्वी बोली, मध्य बोली, मध्य उत्तर बोली, यदि आपने ये नहीं पढ़ा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम बहुत ही जल्दी AJ LIVE पे हिंदी का पूरा सेक्शन कवर करने जा रहे हैं, जिसमें हम सब कुछ कवर करने वाले हैं। और ध्यान रखो भाई, बोली से हर बार क्वेश्चन आता है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग अगला क्वेश्चन देखेंगे कि भाई लिखा हुआ है अल्पहारी। अल्पहारी शब्द का उचित वाक्यांश तो देखो बहुत सिंपल है, अल्पाहारी मतलब क्या होता है, जो कम खाता है, पता है ना आपको, ये तो मुहावरा हो गया, अल्पाहारी कम खाने वाला, एकदम सिंपल। इसलिए आप सोच रहे होंगे बहुत हवा है, तो बहुत हवा नहीं होता, सिंपल पेपर आता है। जयद्रथ वध किस लेखक की रचयिता है, यानी किसने लिखा है, तो वो लिखा है मैथिली शरण गुप्त। यानी आपको ध्यान रखो, आपको लेखक भी याद रखने हैं, उनकी कविता भी याद रखनी है, मतलब आपको फोकस डालना हर एक चीज़ पे, कुछ भी छोड़ के नहीं जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ढोल के अंदर पोल आपको जानते हैं, ढोल के अंदर पोल आपको पता है कि आपने सुना होगा, ऊंची दुकान, फीके पकवान, इस तरह के आपने व्यंग्य सुने होंगे। तो ये क्या होते हैं भाई, ये जो दिखता है वो होता नहीं है, जो होता है वो दिखता नहीं है, मतलब दिखवा दिखावा कुछ और गुण कुछ नहीं, ठीक है। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर एक क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है, आदमियों को भेड़ बकरी की तरह हाँकने का जमाना अब नहीं रहा। कोष्टक में दिए गए शब्दों का वचन बताइए, तो वचन बताना है, तो देखो भेड़ और बकरी, तो भेड़ और बकरी नहीं होता, भेड़ और बकरियां होता है, ठीक है। आप यदि प्रोनाउंसिएशन, यदि आपको कभी सोचोगे प्रोनाउंसिएशन कि यार आदमियों को भेड़ बकरियों की तरह नहीं हाँका जाता है, भेड़ बकरियों, ठीक है, भेड़ बकरी नहीं होता, ठीक है। तो इस तरह से आपको प्रोनाउंसिएशन पे भी बहुत ज़्यादा फोकस डालना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर आठ बोल रहा है उसकी बात का उत्तर कोई ना दे सका, डैश हो गए। तो क्या हो गए भाई, निरुत्तर हो गए। जब किसी व्यक्ति का आप कोई उत्तर नहीं दे सकते तो आप क्या हो जाते हैं, निरुत्तर हो जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नौ बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ में क्या बोल रहा है कि लोग आजीवन टट्टू की तरह जुटे रहते हैं। तो टट्टू का पर्यायवचन बहुवचन पूछना कितना सरल है, तो टट्टू हो गया, ठीक है भाई। गधो, गधे, गधो, गधा, गधो, यही होता है ना, टट्टू वही तो होता है ना, इस तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि निम्न में से कौन सा सही विकल्प है। तो सही विकल्प की हम लोग बात करेंगे, सही विकल्प चुनेंगे तो सही विकल्प में क्या है, जीवन क्षणभंगुर। अब देखो जैसे ये राइट आंसर है, अब हम इसमें देखते हैं गलती क्या है। देखो पहले ऑप्शन नंबर बी में जीवन गलत तरीके से लिखा हुआ है, ठीक ऐसे लिखा हुआ है तो वो गलत है क्योंकि जा में बड़ी की मात्रा। अब क्षणभंगुर में अब यहाँ पर यदि नोटिस करेंगे तो छोटे यू की मात्रा होती है, यहाँ बड़े यू की मात्रा है। और यहाँ पर जीवन, यहाँ पर भी देखो क्षण को क्या लिखा है गलत, पर पहला ही एक ऑप्शन ऐसा है जिसमें एकदम सही तरीके से लिखा है, इसलिए राइट आंसर। तो इसमें क्या हो गया, शब्दों की शुद्धि भी हो गई और आपका ए, ए, क्या बोलते हैं व्यंग्य भी पूरा बन गया, ठीक है। तो मतलब दो तीन चीज़ें इस क्वेश्चन में क्या कर दी है उन्होंने, इंक्लूड कर दी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि सन 2001 में कथाकथित कथाकार संजू को उनकी किस रचना के लिए इंदु शर्मा अंतर्राष्ट्रीय कथा सम्मान लंदन में दिया गया था। तो भैया ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ होगा, इसको आपको ढूंढना पड़ेगा। मतलब जितने भी हिंदी से जुड़े हुए पुरस्कार हैं उनको आपको एक बार लिस्टेड करना, कर लेना है। यदि आपको कोई डाउट हो बता दीजिएगा, आप कमेंट कर दीजिएगा तो मैं नेट से निकाल करके आपको लिस्टेड करवा दूंगा, ठीक है। तो क्या होगा, जंगल जहाँ शुरू होता है, इस कवि यानी इस कविता के लिए या फिर इस रचना के लिए इनको ये दिया गया था। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है सत्रहवें रमाकांत स्मृति कहानी पुरस्कार किसे सम्मानित किया गया, तो इंदिरा डांगी। तो इसको आपको थोड़ा सा नोट डाउन करना होगा, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन थोड़े टफ होते हैं, ठीक है। आप चाहें तो इनको स्किप कर सकते हैं, एक दो क्वेश्चन तो स्किप कर सकते हैं, इसलिए थर्टी फाइव प्लस का टारगेट रखिए। दो चार क्वेश्चन को आप नहीं कर पाएंगे चाहे जितना आप प्रयास करें, ठीक है, क्योंकि हर चीज़ आपको नहीं पता होगी। जैसे खट खटाई में पड़ना, मुहावरे का अर्थ क्या होता है, निर्णय न ले पाना। भाई खटाई में पड़ जाना, संशय में पड़ जाना कि पता नहीं क्या सही होगा क्या गलत है, तो क्या होगा, राइट आंसर क्या होगा, निर्णय ना ले पाना। अगला, आटे दाल का भाव मालूम। देखो बहुत सिंपल मुहावरे आए हैं, कोई टफ नहीं है। क्या है, कष्ट का अनुभव होना, मतलब आटे दाल का भाव पड़ना यानी ज्ञान पड़ना, तो क्या होगा, कष्ट का अनुभव होना कि हाँ भाई कितनी महंगाई, कितना ज़माना क्या बोलते हैं आगे बढ़ गया, या फिर इस तरह से जैसे होता ना कि मतलब कहते ना कि भैया तुम घर से अलग रहोगे तो तुम्हें आटे दाल भाव का हिसाब पता चल जाएगा, बस वही चीज़ इसमें इंक्लूड इंट्रोड्यूस की गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि दिए गए विकल्पों में रिजु का विपरीत, तो रिजु मतलब क्या होता है, सीधी लाइन, तो इसका विपरीत क्या होगा, गोल लाइन, तो वो क्या होगा, वक्र हो जाएगा, राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, अलंकारों के कितने भेद होते हैं, तो आपको पता है अलंकार दो तरह के होते हैं, शब्द अलंकार और अर्थ अलंकार, ठीक, सीधी सी बात। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन दिए, दिए गए दिए गए विकल्पों में सही वाक्य का चुने, तो स्वभाव के प्रतिकूल, तो स्वभाव के प्रतिकूल तो हो नहीं सकता, ऑप्शन नंबर एक पहले ही गलत। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट ऑप्शन बोल रहा है कि स्वभाव के अनुकूल तुम्हें यह कार्य करना चाहिए। स्वभाव, देखो यहाँ पर स्वभाव क्या है, गलत लिखा हुआ है, यहाँ पर भी स्वभाव गलत लिखा है, तो इसलिए राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। ऐसे हम लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन को इंडिकेट करके क्लियर कर देते हैं, ठीक है, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, उन्नति शब्द का विलोम शब्द, बहुत ही सिंपल, उन्नति का क्या होता है, अवनति, ठीक है, सिंपल सा है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। देखो इतने सिंपल सिंपल क्वेश्चन आते हैं, तो इसलिए बहुत ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है, जो दो चार क्वेश्चनों के लिए आप परेशान हो जाए। भारत में अब देखो सही शुद्ध वाक्य चुनना है, बोला भारत में अनेक दार्शनिक स्थल हैं, ठीक है मान लेते हैं, भारत में दार्शनिक स्थल अनेक देखने योग्य, ये बिल्कुल गलत है, सेंटेंस मैच नहीं हो रहा है। अनेक देखने योग्य दार्शनिक स्थल भारत में, उल्टा शब्द, ठीक इसी प्रकार। तो यही आपको क्या है, देखो ये क्या होता है, मतलब जब आप बहुत सारे सेंटेंस कवर करते हो, पढ़ते हो, याद करते हो, तो आप अपने आप ही जब सेंटेंस को पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कौन सा गलत है और कौन सा सही है। तो ये कोई गॉड गिफ्टेड नहीं है, मतलब आप प्रैक्टिस करोगे तो अपने आप आ जाएगा, ठीक है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है ये। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कदाचित शाम तक वो वापस आ जाए, तो आ जाए कैसी है, आ जाए चला जाए, तो ये क्या है, एक संभावना को दिखा रहा है, यानी एक संभावना है उसमें। तो संभावना के लिए क्या होता है, संभव तो भविष्य वक्त, मतलब संभावना दिखा रहा है, बस सीधी सी बात है। संगीत नहीं है, ठीक है, आएगा कि नहीं आएगा, संभावना की रिप्रेजेंटेशन हो रहा है, इसलिए right answer option number D होगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन में देखेंगे, बिल्ली का पुर, ए, जो पुल्लिंग होता है आपको पता हो बिलाव होता है, इसमें कोई सभी जानते हैं, गांव देहात में ऐसी भाषा बोली जाती है कि भाई बिलाव आ गया, बिलाव आ गया, ठीक है, इस तरह से, तो उसमें कोई नया नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, नीचे दिए शब्दों किस गुणवाचक विशेषण के प्रकार। अब देखो अच्छा, दानी, न्याय, कृपालु, ये क्या है, गुण बोधक है, इसमें सब क्या है, गुण को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो दोष बोधक नहीं है, आकार बोधक नहीं है, गंध बोधक नहीं है, ये गुण को रिप्रेजेंट। अच्छा क्या है, एक गुण होता है, दानी क्या होता है, एक गुण होता है, न्याय क्या होता है, एक गुण होता है, कृपालु क्या होता है, एक गुण होता है, एक अच्छा गुण होता है, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि दिए गए विकल्पों में विपिन का समानार्थी, देखो समानार्थी भी तुमको याद रखना होगा, तो समानार्थी, विपरीतार्थी, विलोम शब्द यानी विपरीतार्थी, पर्यायवाची, ठीक है, इस तरह से तत्सम तद्भव, ये सब आपको बहुत ज़्यादा क्या होने चाहिए, रटे होने चाहिए, ठीक है। <clears throat> तो विपिन का जो विपरीत होता है, समानार्थी होता है, वो क्या होता है, कानन होता है, ठीक है। तो इसको आप थोड़ा सा याद कर लीजिएगा, कोई अच्छी बुक हो आपके पास तो बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। बाकी मैं इस पर एजी क्लासेस पे प्रैक्टिस सेक्शन लेता रहूँगा, बराबर पचास क्वेश्चन डेली शाम को आठ बजे मैं पोस्ट करता हूँ आज से, <clears throat> तो आप वहाँ पर आराम से देख लीजिए। अभी तो मैं ये वाला सेक्शन ही कवर करूँगा जिसमें आप जो एग्ज़ाम जितने हुए हैं उसका हिंदी का सेक्शन हम कवर करेंगे और हिंदी का, हिंदी के लेक्चर के क्लास भी लेंगे, ठीक है। फिर बोला है विदित ने डैश मित्रों से कहा कि डैश उदित की गेंद चाहिए, तो उदित ने अपने दोस्तों से कहा होगा कि मित्रों से कहा होगा कि उसको उदित की गेंद चाहिए, ठीक है। अब चलो ये तो राइट आंसर हो गया, और हम सेट करके देखते हैं। उदित ने इनसे, इन मित्रों से कहा कि उसे उदित की गेंद चाहिए, थोड़ा सा संशय हो रहा है। उदित ने उनके मित्रों से कहा कि आप उदित, देखो आप तो हो ही नहीं सकता, तो ये तो गलत हो गया, ठीक। उदित ने आपके मित्रों से कहा कि उनको उदित की गेंद चाहिए, ये भी थोड़ा सा मतलब संशय टाइप में लग रहा है, because of क्योंकि जब दोस्त होते हैं तो ऐसे आपको इस्तेमाल नहीं करते, ठीक है, तो थोड़ा सा दिमाग लगा सकते हैं। तो ये हम कह सकते हैं कि उदित ने अपने मित्रों से कहा, ठीक है, मतलब एक जब मित्र होते हैं तो अपने मित्रों से कहा कि उसको उदित की गेंद चाहिए, तो ये नॉर्मल क्या है, जो दोस्तों की भाषा है, उसमें क्या होता है, एकदम फिट होता है, ठीक है। इस तरह से भी हम लॉजिक लगा करके क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, यह जीवन क्या है, निर्झर है। इन वाक्यों में प्रयुक्त अलंकार, देखो सीधी सी बात है, जीवन को किससे कंपेयर करता किया जा रहा है, निर्झर से। मतलब जीवन क्या है, जीवन में कोई भी मत, तो मतलब रूप का रिप्रेजेंटेशन हो रहा है तो रूपक अलंकार हो गया। जीवन को किससे, मतलब किसी से कंपेयर किया जा रहा है ना, अतिशयोक्ति नहीं हो सकती, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि ये तो वही अतिशयोक्ति तो कुछ है नहीं, उत्प्रेक्षा होगा नहीं, ठीक है। तो होगा क्या, रूपक अलंकार। उत्प्रेक्षा यदि आपने नहीं पढ़ा है तो आप थोड़ा वेट करिए, अलंकार की वीडियो जल्द से जल्द आने वाली, या फिर एजे क्लासेस इसी क्लास पे आप जा कर के अलंकार की वीडियो देख सकते हैं प्लेलिस्ट में हिंदी की, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि तेज गर्मी में चलने के कारण वह डैश हो गया, तो क्या होगा, अचेतन हो गया। भाई बहुत गर्मी चल रहा था, निश्चेतन तो नहीं हो सकता, निश्चेतन मतलब ज्ञान आना, निर्जीव हो नहीं सकता, मृत हो नहीं सकता, तो अचेतन मतलब उसकी चेतना क्या हो गई, खत्म हो गई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला कि अर्थ के अनुसार डैश के कुल डैश के भेद विकल्प चुनिए। तो अर्थ के अनुसार संबंध बोधक अवयव आठ प्रकार के होते हैं, ये हमको पता है। समुच्चय बोधक नहीं होगा, संबंध बोधक होगा। ये आपको थोड़ा बहुत पढ़ना पड़ेगा, यदि आप कोई अच्छी बुक फॉलो कर रहे हैं तो वहाँ पर इस टाइप के क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है, चोरी करके तुमने क्या ऐसा कार्य किया कि तुम्हें डैश चाहिए, सही मुहावरे को छांट कर वाक्य में। तो चोरी करके तुम्हें क्या होना चाहिए, चुल्लू भर पानी में डूब मरना, यानी तुमने चोरी करके इतना ऐसा काम कर दिया कि तुम्हें चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। ये व्यंग एकदम सही होता है, माँ बाप ऐसा ही कहते हैं ना, तो व्यंग क्या होता है एकदम सही, तो बस उसी व्यंग को तर्क में बदल करके आपको आंसर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतीस। क्वेश्चन नंबर उनतीस बोल रहा है कि कई दर्शकगण किस विशेषण का उदाहरण। तो कई मतलब क्या होता है भाई, अनिश्चित है ना चीज़ों को, देखो निश्चित तो हो नहीं सकता, कई मतलब पता नहीं कितने हैं। निश्चित परिणामवाचक, परिणामवाचक जब परिणाम रिप्रेजेंटेशन कर दिया कि भाई निश्चित हो और परिणामवाचक हो, तो भाई निश्चित तो है नहीं। अनिश्चित परिणामवाचक, पर, देखो अनिश्चित तो है पर परिणाम नहीं बताया है, ठीक है। तो कई दर्शक हैं, कई दर्शक हैं, मैं परिणाम को नहीं रिप्रेजेंट किया, इसलिए क्या होगा, अनिश्चित है और संख्यावाचक है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या बोलता है, बोलता है रतिपति शब्द का समानार्थी शब्द, तो वो होता है पंचसर। इसको आपको याद रखना पड़ेगा, जितने भी समानार्थी शब्द हैं उनको आप अच्छे से याद करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि हिंदी भारत की डैश है, सही विकल्प है। तो हिंदी क्या है, राज्य भाषा है।
राष्ट्रभाषा नहीं है, अंतर्राष्ट्रीय भाषा नहीं है और मूल भाषा भी नहीं है, राज्य भाषा है ये। किसी राज्य की एक भाषा है, मतलब उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा बोली जाती है। उत्तर प्रदेश से जितने जुड़े राज्य हैं वहाँ पर हिंदी बहुत अच्छी हुई, तो ये राज्य भाषा है ना कि राष्ट्रीय भाषा, ठीक है, ओके। इस तरह से आप सिंपल क्वेश्चन है, कोई मतलब बहुत टफ नहीं है। अब देखो इस वाले में उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक किस अलंकार के से संबंधित है? तो भैया ये संबंधित उपमा अलंकार है। देखो उपमा ही उपमेय, उपमान, साधारण धर्म, यानी उपमेय उपमान ही उपमा में आता है, इसलिए आप इसको यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। यमक एकदम अलग चीज़ है, ठीक है। इसके बाद शब्द श्लेष अलंकार वो भी एक अलग चीज़ है। उपमा से उपमेय और उपमान की अवधारणा क्लियर होती है, इसलिए राइट आंसर ये होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। अब सात क्वेश्चन और हमारे पास बचे हुए हैं। सरसिज शब्द का पर्यायवाची, तो भैया नलिन होता है। अब ये आपको मैं एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा क्योंकि आपको ये याद करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही विकल्प है? तो कठिन परिश्रम के बिना तुम सफल नहीं हो सकते, ये आपको पता है। बिना कठिन परिश्रम किए तुम सफल नहीं हो सकते, उल्टा शब्द है। तुम सफल नहीं हो सकते, ये भी आपको नहीं। देखो मेन बात इसमें क्या होता है, इसमें वो शब्द छांटने होते हैं जो आपको प्रोनाउंसिएशन में सही लग रहे हो, वही राइट आंसर होता है। तो इसलिए आपका कॉमन सेंस बहुत सी चीज़ें क्या करता है, डिपेंड करता है इस पर। फिर इसके बाद बात करते हैं याचना शब्द का बहुवचन क्या होता है? तो याचना का याचना ही होता है, याचनाएं नहीं होती, याचनाओं नहीं होता। आपको पता है कि मैं तुम्हें याचना देता हूँ, मैं तुमसे तुम्हें याचना देता हूँ, तो याचना ही राइट आंसर होता है, बहुवचन इस पर इसका कुछ भी नहीं होता। अब इसके बाद एक क्या होता है, ये पद आता है जिसमें चार क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, सॉरी दो क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किया है, दो क्वेश्चन है ना, ठीक है, हाँ दो क्वेश्चन है। फिर इसके बाद शीशम की, शीशम किस सब का लिंग है, तो वो क्या है, पुल्लिंग। इस तरह से आपको स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के भी आपको याद करने वाले। लज्जा किसने लिखी है, तो लज्जा बहुत फेमस बुक है, आपको पता है, तस्मीना की है, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना होगा। तो बुक भी आपको याद रखनी है, समानार्थी शब्द आपको याद रखनी है, पर्यायवाची शब्द। देखिए ये तो मान लो एक सेट हो गया, ठीक है। ऐसे हम बहुत सारे सेट अभी करेंगे, लगभग जितने भी सेट होंगे इसके हिंदी के, जिससे आपको एक पूर्ण अवधारणा मिल जाए और इसमें आप परेशान ना होइए। सारे के सारे हिंदी के सेट मैं यहाँ पर कवर कर दूंगा, जिससे आपको क्लियर हो जाएगा किस लेवल के क्वेश्चन यहाँ पे आते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में तो चालीस क्वेश्चन हमने कवर कर दिए, ठीक है। और यदि मान लो कि यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो भैया एक ग्रुप का लिंक मैं नीचे दे दूंगा, वहाँ पर जा कर के हेलो बोल दीजिएगा कि भैया पीडीएफ चाहिए, लिख करके पीडीएफ आप भेज दीजिएगा, मतलब पीडी, पीडी लिख करके सेंड कर दीजिएगा, तो मैं आपको पीडी सेंड कर दूंगा। बाकी मेरे जितने ग्रुप में मेंबर हैं उनके पास ये ऑलरेडी है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, thank you so much. Video पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, AJ LIVE और एजे क्लासेस दोनों, जिस पे आपको कंटिन्यू वीडियो मिलते रहेंगे, क्योंकि आपका एग्ज़ाम अब पंद्रह दिसंबर से होना तय हो गया, ठीक है। पंद्रह से तीस के आसपास होने हैं एग्ज़ाम और दस शिफ्टों में होंगे, तीस शिफ्टों में और दस दिन ये एग्ज़ाम चलेगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू सो मच.